डियर स्टूडेंट्स, जब भी आप किसी सेंटेंस में गेम या फिर sports का नाम लिखते हो तो गेम के नाम से पहले हम किसी भी article का प्रयोग नहीं करते। जैसे कि एग्जाम्पल आपके सामने दिए गए हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है let's go and play football. आमतौर पर इंडिया के अंदर आप सेंटेंस जब भी बोलेंगे तो इसी तरह बोलेंगे। आप देख सकते हैं फर्स्ट जो सेंटेंस है उसमें फुटबॉल के आगे कोई article यहाँ यूज़ नहीं किया गया है। Second sentence I love swimming. हम कभी भी I love the swimming नहीं बोलेंगे, हम स्टार्ट करेंगे I love swimming. इसी तरह आप देखिए we play hockey या फिर we play tennis. कभी भी हम ये नहीं बोलेंगे कि we play the hockey. Next sentence आप देखिए rummy is more difficult the than solitaire. Rummy के आगे the rummy कभी नहीं बोला जाता, rummy is more difficult than solitaire. तो आप समझ गए होंगे कि कभी भी हम कोई सेंटेंस लिखें इंग्लिश सेंटेंसेस के अंदर गेम के नेम से पहले हम कोई भी article का यूज़ नहीं करेंगे। कुछ सेंटेंसेस ऐसे हैं जिनमें हम सिचुएशन के अकॉर्डिंग कई बार article यूज़ कर लेते हैं, लेकिन जनरली जो नॉर्मल तौर पर हम सेंटेंस लिखेंगे उनमें कोई article यूज़ नहीं होगा। Okay, thanks.